जय स्वामीनारायण। पूज्य श्री लालजी महाराज एवं पूज्य श्री निर्गुण स्वामी जी को एवं सभी संतगण को मेरा सादर प्रणाम। यहाँ उपस्थित विशिष्ट अतिथिगण एवं सभी हरिभक्त, उन सबको मेरा सादर नमन एवं जय स्वामीनारायण। और आज इस समारोह में मेरा दिल बहुत प्रफुल्लित है। ये एक भव्य भव्य प्रोग्राम है जिसमें स्वामीनारायण मंदिर की तरफ से एक विशाल रूप में एक प्रकल्प चल रहा है। जैसा कि स्वामी जी ने बताया कि 200 साल पुराना ये मंदिर है। मंदिर का मतलब हम ये समझते हैं सिर्फ वहाँ पूजा होगी, लेकिन यहाँ पर इतने समाज सेवा के प्रकल्प चल रहे हैं। जैसा अभी स्वामी जी ने बताया कि आर्टिफिशियल लिम्ब प्रोस्थेसिस में स्वामीनारायण मंदिर को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड से भी सम्मानित किया गया। ये एक बड़े गर्व की बात है हम सबके लिए। इसके लिए जोरदार तालियां हो जाएं। सबसे बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है, स्वामी जी लोग सब सन्यासी हैं और उनका सिर्फ और सिर्फ एक ध्येय है साधना करना। उसके बावजूद वो इतने सारे प्रकल्प चला रहे हैं और निर्विघ्न और बड़ी सफलता से संपन्न होते हैं सारे प्रकल्प। तो ये एक उन लोगों का एक दिव्य गुण है जिसको हम सबको सराहना चाहिए। और समाज कल्याण के लिए उन्होंने जो बेड़ा उठाया है, जो काम कई बार सरकार नहीं कर पाती वो स्वामीनारायण की पूरी टीम और संतगण कर रहे हैं। ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है और बड़े गर्व की बात है। इसी उपलक्ष्य में मैं ये कहना चाहता हूं कि मैं as a CEO of Jivraj Mehta hospital, Jivraj Mehta hospital से स्वामीनारायण संप्रदाय से, मंदिर से जो लोग भी जुड़े हैं उनके साथ जुड़कर कैसे लोगों को स्वास्थ्य सेवाओं का लाभ प्रदान किया जा सकता है, उसके बारे में हम यहाँ कर कोठारी जी से बात करेंगे। और ताकि आप सबको जान के बेहद खुशी होगी कि doctor Jivraj Mehta hospital doctor Jivraj Mehta के नाम पर है, जो Gujarat के सर्वप्रथम चीफ मिनिस्टर थे। और ये एक ट्रस्ट हॉस्पिटल है और ये एक 35 साल पुराना सबसे बड़ा ट्रस्ट हॉस्पिटल है और वहाँ पर भी इसी तरह की सेवाएं प्रदान की जाती हैं। फ्री जनरल वार्ड है, फ्री डायलिसिस है और भी अन्य सेवाएं, बहुत सारी सेवाएं हैं। तो हम स्वामी जी से और कोठारी जी से बात करेंगे कि कैसे हम लोग आपस में मिलकर इस प्रकल्प को आगे बढ़ा सकें और स्वास्थ्य सेवाएं जन-जन तक पहुंचा सकें। इसी के साथ मैं दोबारा से सभी को धन्यवाद देता हूं और अपनी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद। जय स्वामीनारायण।